Good morning friends and welcome to Learning Media. और आज के इस वीडियो में हम B E G L E one thirty seven के यूनिट टू को कवर करेंगे। ये है हमारा एक्सटेंशन ऑफ मीनिंग। पर वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप अभी हमारे चैनल में नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो अगर पसंद आ रहा है तो इसे लाइक कीजिए एंड शेयर करना ना भूलें, इससे आपको रिसेंट अपडेट्स मिलते रहेंगे। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। तो एक्सटेंशन ऑफ मीनिंग से पहले हमने चैप्टर वन को पढ़ा है। अगर आपने अभी तक चैप्टर वन नहीं देखा है तो आप चैप्टर वन को एक बार देख लीजिए, हमारे प्लेलिस्ट में ये आपको अवेलेबल हो जाएंगे। इससे आपको आसानी हो जाएगी चैप्टर टू को समझने में। और लिटरल मीनिंग एंड मेटाफोर के बीच में आपको क्या डिफरेंस है वो भी उसी में समझ में आ जाएंगे। ठीक है दोस्तों, ओके तो चलते हैं। तो दोस्तों इसमें multiple meaning and extended meaning को हमने सबसे पहले कंपेयर किया हुआ है। अभी मल्टीपल मीनिंग्स क्या होती है, एक्सटेंडेड मीनिंग्स क्या होती है, ये मैं आपको समझा देता हूँ सिंपल वर्ड्स में। और देखिए दोस्तों क्या होता है कि मल्टीपल मीनिंग्स मतलब कि एक ही लिटरल मीनिंग के दो से ज़्यादा मतलब हो सकता है। ठीक है, इससे पहले हमने पढ़ा था लिटरल मीनिंग क्या होते हैं, जो मेन मीनिंग होती है, और मेटाफर होते हैं कि हम किसी भी चीज़ के साथ उसे जब हम कंपेयर करके किसी दूसरे सेंटेंस में यूज़ करते हैं उसे हम बोलते हैं मेटाफर, यानी एक्सटेंडेड मीनिंग जो है। ठीक है, तो मल्टीपल मीनिंग का मतलब होता है किसी भी एक लिटरल वर्ड के एक से ज़्यादा मतलब होना, और एक्सटेंडेड मतलब उसी मेटाफर को ही जब हम एक्सटेंड करते हैं उसको हम बोलते हैं एक्सटेंडेड मीनिंग। ठीक है, अभी जैसे इसमें आप एग्जाम्पल देख लीजिए। सबसे पहला एग्जाम्पल है we don't get any sunlight here, यानी यहाँ पे हमें कोई सूरज की रोशनी नहीं मिलती है। ठीक है, यहाँ पे लाइट का मतलब होता है रोशनी से कंपेयर किया गया है। ठीक है, please throw some light on this matter, यानी इस इसमें जो लाइट है इसका मतलब है एक्सप्लेन करना किसी भी एक फैक्ट को। जैसे हमें कोई प्रॉब्लम है, है कि नहीं, जैसे रोड हमारी टूटी हुई है, म्यूनिसिपैलिटी में पानी नहीं आ रहा है, तो उन समय जब हम लिखते हैं तो लास्ट के कंक्लूजन में लिखते हैं ना इस टाइप के वर्ड्स की please throw some light on this matter and act accordingly, उस टाइप का होता है ना दोस्तों, तो उसे हम बोलते हैं प्लीज थ्रो सम लाइट वाला, यानी एक्सप्लेन करना। उसके बाद तीसरा देखो, Buddha was the light of Asia, है कि नहीं, यानी वो कौन थे, ये एक ऐसे पर्सन थे जिन्होंने स्पिरिचुअल नॉलेज जो है एशिया में लेके आए थे। ठीक है, ये तो ये हो गया हमारा लाइट ऑफ एशिया। ठीक है, हमारे एशिया के ये लाइट हैं, तो लाइट का मतलब इधर रोशनी नहीं है दोस्तों, या फिर एक ऐसा पर्सन है यहाँ पे जो स्पिरिचुअल नॉलेज को लेके आया था। ठीक है, तो एक ही लाइट वर्ड की कितने सारे मीनिंग आप यहाँ पे देख पा रहे हो। ठीक है दोस्तों, सिमिलरली अभी नीचे वाला लाइट देखो, इस लाइट का अलग सेंस होता है, आवर बैगेज इज लाइट. इस वाले सेंटेंस में देखो आवर बैगेज इज लाइट, इसका मतलब हमारा बैगेज बिल्कुल भी, हमारा सामान बिल्कुल भी भारी नहीं है। और सेकंड वाला देखो, he has been assigned very light duties, यानी उसे बहुत ही हल्की ड्यूटी दी गई है। इसका मतलब क्या है, यहाँ पे उसे बिल्कुल भी डिफिकल्ट टास्क नहीं मिला है, समझ लो। तो एक ही लाइट के काफी सारे मीनिंग हो रहे हैं दोस्तों। ठीक है, और इन्हीं को हम बोलते हैं मल्टीपल मीनिंग्स। ठीक है, ओके, अब इसमें चेक योर प्रोग्रेस दिया गया है, इसमें आप एक बार इन्हें प्रैक्टिस करके देखिए। मैं फिर बता रहा हूँ दोस्तों, begla 137 जो है ये पूरा प्रैक्टिस का सीरीज़ है। इसमें केवल आपको कंसेप्ट्स पढ़ने हैं, पर प्रैक्टिस आपको खुद ही करनी है और इसके आंसर्स आपको लास्ट में मिल रहे हैं। डाउट है आप पक्का कमेंट सेक्शन में पूछिए, हम आपकी कोशिश करेंगे डाउट को सॉल्व करने की, ठीक है। अभी रिलेटेड मल्टीपल मीनिंग्स में चलते हैं दोस्तों। अभी देखो, we said in the last section that the words could have a number of literal meanings. मैंने बताया था लास्ट सेक्शन में हमने पढ़ा था कि एक वर्ड के एक से ज़्यादा लिटरल मीनिंग्स हो सकते हैं, ठीक है, और उन्हें किसी न किसी वे पे हम रिलेट करते हैं। अभी जैसे हमारे पास यहाँ एक एग्जाम्पल में वर्ड दिया गया है बियरर। बियरर मतलब वो बंदा जो बियर करता है या फिर कैरी करता है, ठीक है। जैसे bearer of this letter, bearer of any money, bearer of any cheque, ठीक है। तो यहाँ पे जो है एज अ कैरियर, पहले वाले में बियरर का मतलब है कैरियर, दूसरे वाले में देखो a person who holds cheque for the payment of money to himself, ठीक है, यानी वो बंदा जिसके पास वो चेक है वही उस पैसे का हकदार है, यानी वो उस पैसे का या, या चेक का बियरर है, ठीक है। तीसरे वाले में हमने इसका यूज कैसे किया हुआ है, बियरर इंग्लिश वर्ड में एक ऐसा वर्ड है जो मेल सर्वेंट के लिए यूज करता है, जो जनरली खाना परोसता है, ठीक है। तो एक ही हमने देखा यहाँ बियरर के कितने सारे मीनिंग्स हो रहे हैं, ठीक है दोस्तों। सेम यहाँ पे और कुछ एग्जाम्पल दिए हुए हैं, जैसे कैप। कैप का आप देख रहे हो कि यहाँ पे हेड के ऊपर जो, यानी हम जो टोपी पहनते हैं उसे हम बोलते हैं कैप, ठीक है। सिमिलरली या फिर इसे हम जो है ढक्कन बोल सकते हैं, put the cap back on the bottle, यानी बोतल पर ढक्कन लगा दो। इन दोनों केसेस में कैप को हम लोग कवर करने के लिए ही यूज कर रहे हैं, पर इनके मतलब अलग-अलग हो जाते हैं, ठीक है। सिमिलरली फ्लाई वर्ड पे देखो, he moves through the air by the means of the wings, यानी most birds and some insects fly, यानी फ्लाई को हम जो है ऐसा बोल सकते हैं कि कोई पशु या फिर uh, कोई कीड़ा है वो उड़ता है, तो उसी फ्लाई को मतलब उड़ने से हम रिलेट करते हैं। दूसरा एयरक्राफ्ट को कंट्रोल करने, ऐसा बोलते हैं ना कि ये पहली महिला थी जो, जिन्होंने उड़ान भरी थी, समझ रहे हो ना। तो इसमें इसका मतलब ये नहीं कि वो अपने पंख से उड़ी हैं, इसका मतलब उन्होंने वो जो एयरक्राफ्ट जिसमें वो उड़ी थी उसे उन्होंने कंट्रोल किया था दोस्तों, ठीक है। तो यही चीज होती है। तो यहाँ पे कॉमन एलिमेंट क्या है दोनों में कि हम कि हवा में कोई मूवमेंट हो रही है, पर मतलब दोनों का अलग-अलग है। सिमिलरली नर्सरी वर्ड है, नर्सरी का मतलब होता है ऐसे एक क्लास होती है जहाँ पे बच्चों को पढ़ाया जाता है, या फिर एक ऐसा भी होता है जहाँ पे ट्रीज लोगों को, जो पौधे हैं उन्हें जो है संभाल के रखा जाता है कि नहीं। तो यहाँ पे मतलब दोनों का टेक केयर ही है, पर मतलब अलग-अलग है दोस्तों, समझ रहे हो ना। तो यहाँ चेक इन प्रोग्रेस है, इसमें आप खुद बना के देखिए नाउन के सेंस में वायर को, बैंक को, प्रिंसिपल को, बेंच को, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अभी multiple meaning of a word used as the same part of the speech. अभी देखो क्या है, मल्टीपल मीनिंग ऑफ वर्ड, एक ही वर्ड के एक से ज्यादा मतलब निकालना पर पार्ट्स ऑफ स्पीच सेम होगा। यानी नाउन है तो नाउन के अंदर ही देखो दो तीन वर्ड्स के कैसे अलग अलग मतलब हो जाते हैं। जैसे की, हमें एक वर्ड दिया गया है की, ये एक नाउन है, अब इसे अलग अलग सेंस में कैसे यूज कर सकते हैं। की हो गया एक तो आप चाबी, चाबी यूज कर सकते हो भाई, चाबी है कि नहीं। दूसरा हो गया आपका, बोलते हैं ना कि इस यूनिट के एंड में आपको की मिल जाएंगी इस एक्सरसाइज की, यानी आपको उसके आंसर्स मिल जाएंगे, ठीक है। उसके बाद तीसरा हो गया keys of the typewriters are jammed, इसका मतलब कि टाइपराइटर के जो कीज हैं, जो अल्फाबेट्स के जो कीज हैं वो यहाँ पे जैम हो गए हैं। और चौथा क्या है, he sang it in a wrong key, मतलब उसने गलत म्यूजिकल नोट्स पे इसे गाया है। ए स्केल में गाना था, सी स्केल में गा दिया, है कि नहीं। इसे भी हम बोलते हैं wrong key. The word key may have the multiple meaning even when it is used as a verb. अभी देखिए, अभी तक हम पढ़ रहे थे पार्ट्स ऑफ स्पीच के नाउन के डिफरेंट डिफरेंट वर्ड्स, अभी वर्ब या फिर वर्ब के यहाँ पे हम देखेंगे कि की को कैसे कैसे यूज किया जाता है। वर्ब मतलब क्रिया होता है दोस्तों, मैं आपको एक और बार याद दिला दूं। The sitar has to be keyed properly to produce the correct no correct note, ठीक है। तो यहाँ पे देखो ये जो की है, यहाँ पे कीड प्रॉपरली का मतलब है उससे अच्छी तरह से हमें टाइट करना है या लूजन करना है, यानी अपने हिसाब से उसे एडजस्ट करना है, ठीक है दोस्तों। उसके बाद this factory is keyed to produce goods for the army, यानी उसको रेडी किया गया है, यानी वो सुटेबल है उस चीज को करने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे कीड के दो मतलब हमने देख लिया एज अ वर्ब, यानी सेम पार्ट्स ऑफ स्पीच में। अभी देखिए जैसे नाउन में हम लोगों ने अभी तक मैंने आपको बताया ये अनलॉक से बॉक्स का मतलब चाबी हो गया, दूसरा हो गया आपका आंसर्स हो गए, तीसरा हो गया टाइपराइटर के जो कीज हैं, और चौथा हो गया कोई भी एक नोट को करने के लिए, ठीक है। तो एक नाउन यानी नाउन पार्ट ऑफ स्पीच है, वर्ब एक पार्ट ऑफ स्पीच है, पर इनके अंदर जब हम एक ही वर्ड को यूज करते हैं तो इनके अलग अलग मीनिंग निकल के आ जाते हैं। अभी चेक योर प्रोग्रेस में आप इसे प्रैक्टिस करके देखेंगे और आपको इसमें और भी कंसेप्ट क्लियर होती रहेंगी, ठीक है दोस्तों। उसके बाद चलते हैं एब्स्ट्रैक्ट एंड कंक्रीट मीनिंग्स। कभी कभार क्या होता है दोस्तों, एक ही वर्ड को एब्स्ट्रैक्ट और कंक्रीट दोनों के लिए यूज किया जाता है। जैसे सबसे पहला है we are going to put him in spirit, ठीक है। तो यहाँ पे स्पिरिट का मतलब क्या है, स्पिरिट का मतलब एक ऐसा लिक्विड होता है जिसमें किसी भी चीज को प्रिजर्व करके रखा जाता है। कोई भी कीड़ा होता है, कोई भी जंतु जानवर होता है, जब हम उसे प्रिजर्व करते हैं तो हम बोलते हैं कि उसे स्पिरिट में रखना, ठीक है। और स्पिरिट का दूसरा मतलब होता है आत्मा, है कि नहीं। तो यहाँ पे भी हम देख रहे हैं कि एक ही वर्ड की कैसे मल्टीपल मीनिंग है। और सबसे पहला वाला जो है हम लोगों ने एज अ कंक्रीट यूज किया है, दूसरा वाला हमने एब्स्ट्रैक्ट के फॉर्म पे यूज किया है, ठीक है दोस्तों।
इसमें चेक योर प्रोग्रेस में आप इसे करके देखेंगे तो आप चलिए अब देखते हैं फ्रेजल वर्ब्स क्या होते हैं। तो दोस्तों फ्रेजल वर्ब में क्या होता है, एक से ज़्यादा पार्ट्स ऑफ स्पीच को हम यूज़ करते हैं, जैसे वर्ब प्लस नाउन हो गया या वर्ब प्लस एडवर्ब हो गया, है कि नहीं, और एक पर्टिकुलर सेंटेंस हम उससे फॉर्म करते हैं। तो इसमें क्या होता है कि इनको कैसे हम मल्टीपल मीनिंग्स में यूज़ कर सकते हैं। जैसे पहला वाला देखो आप, let's take up this matter with the principal, यानी प्रिंसिपल के साथ कोई भी चीज़ डिस्कस करना या भी कोई भी एक सिचुएशन को सामने लेके आना होता है दोस्तों, ठीक है। इसमें वर्ब और एडवर्ब दोनों यूज हो रहे हैं। सेकंड वाले में don't be taken in a false promises he makes, इसका मतलब उसके धोखे में नहीं आना है, ठीक है। टेकन इन मतलब आना, ठीक है, किसी भी चीज़ पे पढ़ना, बोलते हैं ना कि उसके बातों पे मत पढ़ो, बातों पे मत आओ, उसको बोलते हैं हम टेकन। ये भी हो गया हमारा फ्रेजल वर्ब। थर्ड हो गया the child took to the music like a duck to the water, जैसे पानी में बतख उतरता है वैसे ये म्यूजिक में उतर गया, ठीक है। तो यहाँ पे वर्ब और प्रीपोजिशन का यूज किया गया, यानी बिना किसी डिफिकल्टी के वो काम करने लग गया, ठीक है। उसके बाद चौथा है the government has taken over the coal mines, इसका मतलब सरकार ने वो कोल्स माइंस को अपने कंट्रोल में ले लिया, अपने एडमिनिस्ट्रेशन में ले लिया दोस्तों, ठीक है। The plane took off to the skies, यानी ग्राउंड को प्लेन ने छोड़ दिया है। तो यहाँ पे वर्ब और एडवर्ब यूज हुआ और इन्हें बोलते हैं हम फ्रेजल वर्ब्स, ठीक है। अभी चेक योर प्रोग्रेस को आप इसे करके देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा और भी अच्छी तरह से, ठीक है। उसके बाद 2.4 में चलते हैं। A word use as a different parts of speech. अब क्या होगा, अभी तक हमने पढ़ा कि एक ही पार्ट्स ऑफ स्पीच के अंदर डिफरेंट वर्ड्स के मीनिंग। अभी हम पढ़ेंगे एक वर्ड को डिफरेंट पार्ट ऑफ स्पीच में कैसे यूज किया जाता है। तो पहले वाले में देखते हैं नाउन और वर्ब के सेक्शन को, है ना। तो अभी जैसे एक वर्ड है हमारे पास पार्ट, ठीक है। तो अभी पार्ट है हमारा नाउन और पार्ट को ही हम वर्ब में यूज करेंगे और देखिए मतलब कैसे बदल जाता है। जैसे पार्ट हो गया, part of this town are beautiful, यानी इस ये जो टाउन है, जो शहर है, उसके कुछ जो अंश हैं, कुछ जो हिस्से हैं वो बहुत ही ब्यूटीफुल है। पर इसी को जब हम वर्ब के फॉर्म में यूज करते हैं तो इसका देखिए क्या मतलब निकल के आता है। यार I wasted ten minutes every day, यानी ये एक हिस्से को बता रहा है, ठीक है। Here I wasted ten minutes every day for a huge mirror watching myself arranging my tie and parting my hair in the correct fashion, यानी इधर फैशन के टर्म्स में पार्ट्स को यानी हिस्से को यूज किया जा रहा है, समझ रहे हो। तो पार्ट ऑफ स्पीच में नाउन को पार्ट में अलग तरीके से यूज किया जा रहा है और वर्ब में अलग तरीके से यूज किया जा रहा है। सिमिलरली आप वर्ड देखो चार्म, चार्म को जब हम नाउन के फॉर्म में यूज कर रहे हैं तो फिर यानी किसी भी चीज को आ, किसी भी चीज पे मतलब एक मैजिक स्पेल होना, यानी मैजिक करते हैं ना, बोला उसने उसको जो है मन मनमुग्ध कर दिया, मंत्रमुग्ध कर दिया, समथिंग लाइक that, है ना। और सिमिलरली जब हम इसे वर्ब के फॉर्म में यूज करते हैं तो यानी दिल जीत लेना, she can charm you with your smile, यानी वो आपको आपके स्माइल से आपके दिल को जीत लेगी, ठीक है। तो ये हम इस फॉर्म में यूज करते हैं, ठीक है दोस्तों।
सिमिलरली जब हम कपल को यूज़ करते हैं तो एज ए नाउन के फॉर्म में इसका अलग मीनिंग हो जाता है और जब वर्ब के फॉर्म में यूज़ करते हैं तो उसका अलग मीनिंग हो जाता है। जब हम नाउन के फॉर्म में यूज़ करते हैं यानी हम इसमें दंपति शो करना चाहते हैं, ठीक है, या फिर कुछ कपल्स ऑफ ईयर्स के बारे में जब हम डिस्कस करते हैं उसको हम कह सकते हैं। पर जब वर्ब को बोलते हैं कि दो ट्रेन को हम कैरेजेस को कपल कर रहे हैं यानी दोनों को ज्वाइन कर रहे हैं इकट्ठा, ठीक है दोस्तों। अभी चेक योर प्रोग्रेस में आप इसे चेक कीजिए, आपको समझ में आ जाएगा। अभी जैसे हमने नाउन और वर्ब को यूज़ किया, सिमिलरली नाउन एंड एडजेक्टिव को हम यूज़ करेंगे और इन पे सेम वर्ड के डिफरेंट डिफरेंट मीनिंग्स कैसे निकलते हैं वो देखेंगे। सबसे पहला वाला एग्जाम्पल के तौर पे हम लेते हैं काइंड। एक वर्ड आपको दिया है काइंड। अगर नाउन के यूज़ पे हम देखेंगे तो फिर इसे हम इन काइंड का मतलब क्या होता है कि मनी के अलावा नेचुरल प्रोडक्ट्स या गुड्स का यूज़ करना, जबकि एडजेक्टिव के सेंस में काइंड का मतलब होता है बहुत ही दयालु। नेगेटिव को जब हम नाउन के फॉर्म में यूज करते हैं तो answer is in the negative यानी ना के फॉर्म में, और एडजेक्टिव यानी कि रिजल्ट जैसे नेगेटिव हो गया, the test gives a negative result यानी वो क्वालिटी उसके अंदर प्रेजेंट नहीं है, यानी क्वालिटी एब्सेंट है उसके अंदर, ठीक है। सेम थिंग है अगर सॉवरेन का हम यूज करें तो prime minister in Britain is appointed by the sovereign यानी किंग और क्वीन के द्वारा प्राइम मिनिस्टर को वहाँ पे अपॉइंट किया जाता है। जबकि एडजेक्टिव के फॉर्म पे अगर हम देखें कि ours is a sovereign state, इसका मतलब होता है हमारा देश जो है इंडिपेंडेंट है यानी सेल्फ गवर्निंग है, ठीक है। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं सॉवरेन का नाउन के फॉर्म में अलग मीनिंग आता है जबकि एडजेक्टिव के फॉर्म में अलग मीनिंग आता है। सिमिलरली जनरल वर्ड का यूज किया गया है, ही thank the rank of general यानी जनरल एक आर्मी का एक रैंक है, जबकि एडजेक्टिव के फॉर्म पे जनरल का मतलब होता है साधारण, ठीक है दोस्तों। उम्मीद आपको समझ में आया होगा। चेक योर प्रोग्रेस सेवन को आप करके देखें। अगर आपको कोई डाउट आता है कमेंट सेक्शन में हमसे पक्का पूछें दोस्तों, ठीक है। इसमें आपको जो है begla 137 में आपको प्रैक्टिस की ज़रूरत पड़ेगी। इसी के साथ चैप्टर को ख़त्म करते हैं। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आ रहा है तो इसे लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। Thank you and have a nice day. God bless you all.